पहचान से मिला काम थोड़े बहुत समय के लिए रहता है लेकिन काम से मिली पहचान उम्र भर रहती है नमश्कार दोस्तों, वेलकम टू उर्नती कमपर्टीशन क्लासिस आज के इस वीडियो में मैं आपसे बात करूँगा घटना चक्र बुक के बारे में इस बुक के अंतरकत के विल वही कोशन्स रखे गए हैं जो SSC के एक्जाम में पूछे गए थे और जिनके आने वाले एक्जाम में काफी अधिक संभाव बनाए पढ़ने के दो तरीके हैं, अगर समय काफी अधिक हो आपके एक्जाम का, आपके एम का, आपके गोल का तो आप बेसिक एक एक चैप्टर को काफी अच्छे से स्टडी करें, जब समय काफी कम बचा हो तो एक सेलेक्टिड बुक उठा लीजिए, जिसमें प्रिविस एर के कोशन्स दिये हो, उनको अच्छे से याद कर लें, उन पर अपनी पकड़ बना लें तो ये एक बुक है, एक छोटा सा परियास है मेरा, आपको इसके मैक्सिमम जितने भी सारे विसे हैं, वो सब आपको पूरे करवाने का तो घटना चकर चकर के नाम से एक प्लेलिष्ट है, घटना चकर प्लेलिष्ट में आप जाईए, वहाँ पर आपको बहुत सारे वीडियो मिलेंगे इस बुक से संबंदित, उन सब का आप लाब उठा सकते हैं अगर आपके पस ये बुक है, तो मैं कहना चाहूंगा कि इस बुक को वाच्च ना करें तो चलेगा आपके वर उस बुक पे टार्गेट सेट करिए अपना, छोटे छोटे एम अपने सेट करिए बुक से और इसको पढ़िए अगर आपके बस ये बुक नहीं है, मार्केट में एवलेबर हो सकती है, मनी कि आपको कोई दिक्कत नहीं है तो आप इस बुक को मार्केट से परचेस कर सकते हैं, या फिर आप इसको ऑनलाइन भी शॉपिंग कर सकते हैं इस बुक का लिंक, मैं Amazon का लिंक आपको दे दूँगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वहाँ पे क्लिक करेंगे, वहाँ से भी आप बुक को परचेस कर सकते हैं, कहीं से भी परचेस करें या पढ़ें टारगेट यह है कि पूरे दिहान से पढ़ें, पूरे लगन से पढ़ें चलिए, सुरू करते हैं अपना आज का ये वीडियो देखे, यह है पार्ट फाइव, इसमें हम बात करेंगे केवल और केवल मौरे काल से सम्बंदित, अब तक SST ने 20-25 सालों में अब तक जो भी कोशन्स पूछे हैं, उन सभी कोशन्स के बारे में किक है, देखे, कोशन नमबर वन, हमसे कहता है कि चंदर गुप्त मौरे के बाद मौरी सिंगासन पर निमलिखित में से कौन बैठा था उसका नाम क्या है? देखे चंद्रकुट मौरे की बात की बात कर रहा है कि उसका सिंखासन किसने समाला था? तो इसका राइट आंसर है बिंदु सार Quesion No. 2 युनानियों को भारत से बाहर किसने निकाला था? भारत में जो पहले युनानी थे उनको बाहर किसने ख़देडा था कभी-कभी एक्जाम में ख़देडा वर्ड भी यूज़ कर सकता है language थोड़ी change कर देगा question की फिर भी हमको घबराने की आवशकता नहीं है ठीक है हमें बिल्कुल भी नहीं चाहिए आपके mind में हर तरह से questions बनना चाहिए कि यार अगर इसने ये questions इस तरह से पूछा तब क्या होगा तब भी तो answer वही होगा तो ये skills आप develop करिए चलिए बढ़ते है question number 3 के और देखिए फिराद थोड़ा सा मैंने इसको highlight कर रखा है तो मैं चाहूँगा कि आप इसको भी पढ़े जैसे कि सैल्यू कस्मी चंदर गुप्त मौरिय के साथ अपनी कुत्री के विवाब में दहेश के रूप में एरिया अराकोसिया जैडरोसिया और पेरी पेमिस दाई के छेतरों को दिया था दहेश के रूप में पहले क्या चलते थे पूरे छेतर फल ये छेतर फल आपका हो गया ये एरिया आपका हो गया ये छेतर आपका हो गया तो दहेश के रूप में आज की तरह कोई गाड़ी, बाइक इस तरह के आइटम नहीं देता है पहले चलते थे केवल छेत्र कि जाओ मैंने देज में तुमको ये छेत्र दिया तो अब याद अपना युनानियों को भारत से बाहर किसे निकाला था ये निकाला था चंदरगुप्त मौरिया ने कुर्शन नमबर थ्री कि अशोक के आधीन मौरिय राज तंतर का सबसे सही वर्दन निमलिखित में से कौन सा होगा तो उसका राइट अंसर होगा केंदरी करत एकादी पत्य है कुर्शन नमबर फूर अशोक के परसासने के नीती में भारी परिवर्दन किस घटना से आया था वो आया था कलिंग युस से कलिंग कहाँ पर है यह है उरिसा में और कलिंग का युद किस के मद्दे हुआ था या शोक के मद्दे हुआ था और एक खारविल राजा था उरिसा का उसके मद्दे हुआ था बढ़ते हैं कुर्शन नमबर फाइव की और कुर्शन नम्बर 5 है निम नोक्त में से कौन मौरिय वंस का अंग नहीं था ये था अजात सत्रू कुर्शन नम्बर 6 निम लिखित में से प्राचिंतम राजवंस कौन सा था ये था मौरिया याद रखेगा ये कौन सा वंस था मौरिया कुश्चन नम्बर 7 निम्र लिखित में से वह व्यक्ति कौन है जिसका नाम देवा नाम पिरिया दर्शी था तो इसका राइट आंसर होगा मौर्या राजा अशोग कुश्चन नम्बर 8 कलिंग युद के बाद निम्र में से किसने महाराज अशोग के रुपांतरन को दर्श किया तो इसका राइट आंसर रहेगा रॉक एडिक्ट ये थे 13 तेरा तेरवे सीला लेक में कलिंग युद का वर्ण करा गया है आपसे एक्जामे कोश्चन ये पूछता है कि कलिंग युद का बखान या वेक्खान या फिर उसके बारे में जिक्र वो कौन से सीला लेक में मिलता है तो आप याद रखिएगा वो सीला लेक है तेरवा ये कोश्चन काफी इंपॉर्टेंट कोश्चन है और इस तरह से कोश्चन से अपके एक्जाम में कई बार पूछा गया है ये इसलिए मैंने इसको हाइलाइट करा है और मैं चाहूंगा कि आप इसे नोट करें और याद करें या फिर नोट ना करें वीडियो को पॉस करें इस लाइन को कम से कम 12 से 15 बाल तेटेज बोलने का परियास करें आपको ये आटोमेटिक याद हो जाएगा तेज तेज इतना तेज नहीं बोलना है कि पर उसी आकर कि आप से पूछे वही क्या हो गया ठीक है चलिए देखिए नैक्ष्ट इसका हाइलेट है इस तीरा लेक में उसने कलिग युद से हुई पीरा पर दुख और पश्चाता व्यक्त किया है ठीक है जो भी पीरा हुई कलिग युद में जो जन संगार हुआ उसके बाद में इसका हिर्दे परिवर्तन हुआ कौन से भिक्षू इसके सामने आए भूद भिक्षू जो आये थे उनका नाम क्या तो उसका नाम था उप गुप्त ठीक है ये कौन से भिक्षू उनके समक्ष आये थे कि जिसके बाद में अशोक का हिर्दे परिवर्तन हो गया उसका नाम था उप गुप्त बढ़ते हैं कोश्चन नमबर 9 की और निमलिकित में से किस विदेशी जातरी ने भारत का दोरा सबसे पहले किया था ये थे मैग स्थनेज और थोड़ा सा इसके बारे में पढ़ते हैं ये सैलुकस निकेटर के राजदूद थे चंद्रकुप्त मौरे के दरवार में आये थे और इंडिका में मौरिय यूगिन समाज एवं परसासन के विसे में इन्होंने लिखा था इनके दोरा लिखी गई कौन सी पुस्तक थी उस पुस्तक का नाम क्या था उस पुस्तक का नाम था इंडिका कोशन नमबर 10 चंद्रकुप्त मौरे के दरवार में बेजा गया यूनानी राजदूत कौन साथ था इसका राइट आंसर है मैगस्तनीज जैसे कि हमने कोशन नमबर अभी नाइन में देखा देखे दोनों में थोड़ा से इसने लेंगविज चेंज कर दी मतलब वही है तो इस तरह से आप प्लीज इसको याद करिएगा कि लेंगविज थोड़ी सी चेंज कर दीता है एक्जाम में इस बात को जो मैं समझाने का परियास कर रहा हूँ इस बुक के माद्गियम से वो आप समझने का पूरा इमानदरी से परियास करिएगा बढ़ते हैं कोश्चन नमर 11 के और इंडिका किस ने लिखी लोजी इंडिका किस ने लिखी तो इंडिका जो पुस्तक थी ये लिखी गई थी मैगसनिस के द्वारा आप याद रखिएगा ये लिखी गई थी मैगसनिस के द्वारा और इसका right answer क्या है B Question number 12 निमलिकित में से समराड अशोक की वह पतनी कौन थी जिसने उसको परभावित किया था कि आप ये जनसंगार मत करो उसका नाम क्या था उसका नाम था करूवाकी उसका नाम क्या था करूवाकी आपने अशोक मोवी जो आपका शारुक खान जिसके एक्टर थे और कैटरीन कैफ हिरोईन थी उसमें तो इन दोनों के मद्धे एक अशोक का मोवी बनी थी वो अगर आपने नहीं देखिया वो देखिये उसमें आपको चलेगा पता कि कैसे उसका हिद्धे परिवर्तन हुआ उप गुप्त आये तो क्या का तो इस तरह से भी मुवी देखने से आपके नौलेज पावर जरूर इनकीरिज होगी परशन नमर 13 अशोक ने किस बोध सादू से परभावित होकर बोध धर्म अपनाया देखिये अभी मैंने कई बार आपको बोला उप गुप्त ठीक है उप गुप्त तो ये नाम आप याद रखिये इनके परवचन के बाद ही इसका हिद्धे परिवर्तन हुआ था किसका अशोक का और ये कौन से बिक्षू थे ये थे बोध धर्म के बिक्षू कोशन नमर फोटीन निम्रिकित में से किस सासक के सासनकाल में नेपाल में बोध धर्म का आगमन हुआ था उसका नाम था अशोक कोशन नमर फिफटीन चंद्र गुप्त मौरे का परसिद गुरू चानक किया निम्लिकित में से किस विद्या केंद्र से सम्दित था ये था तक्षिला से ठीक है याद रखीगा तक्षिला चंद्र गुप्त मौरे का परसिद गुरू चानक किया तक्षिला विद्या केंडर इस्थापित है महाँ पर अब कलिंग जुद्ध किस वर्स हुआ था बात कर रहा है कोशन नमर 16 में कलिंग जुद्ध कब हुआ था ये हुआ था 261 BC में और ये आपका 10 प्लस 2 के 211 में ये पूछा गया था और इसके लावा भी ये कई बर अधर एक्जाम में पूछा गया है तो ये कोशन्स काफी important कोशन्स है इससे जुड़ा एक fact मैं आपको बताना चाहूँगा राज्य विशेग ठीक है इसका कलिंग जुद हुआ था कोशन्स को एक्सेक्ट में लेकिर आजब इसे कब हो था 269 में 269, 261 दोनों पर फोकस करना केवल मात्र आठ वर्स के अंतरगत इसका ही क्या हो गया हिर्दे खुड़ा परिवर्तन हो गया तो ज़्यादा लंबे समय तक इसने राज नहीं करा लेकिन आठ वर्स के बाद में इसका हिर्दे परिवर्तन हो गया इसने बोध्रम अपनाया किसने उपदेश दिया था और कलिंग कहां पर है यह आपको पता होना ची कलिंग का उससमें राजा कौन था यह सभी हम कोशन्स डिसकस कर चुक है इसी वीडियो में बढ़ते हैं कोशन नमबर 17 की और अशोक पर कलिंग जुद का परभाव आखिलकार क्या हुआ अगर हुआ तो हिर्दे परिवर्दन हुआ जो इसका पश्चाताब हुआ इसको दुख हुआ इसने पुरा बखान करा है एक सीला लेक में उस सीला लेक की संख्या क्या है ये है तेरवे सीला लेक में देखिए अभी हमने कोशन में पहले देखा था थोड़ा सा लेंगवेज चेंज कर दिया और इस तरह से ही आपके SST exam में कोशन्स पूसता है कॉपी पेस्ट के लावा नया कोशन्स आपका डिजाइन कहीं और से नहीं होगा प्रिवे सीला में से कोशन्स उठाया नय कोशन्स जो डिजाइन करना है उनको उसमें पेस्ट कर दिया थोड़ी बहुत लैंगवेज चेंज कर दिया आपके सामने प्रेजेंट कर दिया और बच्चे कन्फीज हो गए कोशन छोड़के आ जाते हैं मैकसिमम स्टुडेंट तो ये इस केस आपको डवलप करनी पड़ेगी और करनी चाहिए अगर आप चाहते हैं कि आपका एक्जाम अच्छे नंबर से पास हो क्रैक हो कोशन नंबर 18 है कि मौरे काल के दोरान सिक्षक का सबसे प्रस्चिद केंद्र निम्न में से कौन सा था ये था तक्षिला और वर्तमान वर्तमान में इसलामाबाब जो पाकिस्तान की राजानी से कुछी दूरी पर पश्चिद में इस्तित है चंद्रगुप्त मौरेया ने सैनिक शिक्षा तक्षिला से पराप की थी और चानक के यहां के परसिद आचारिय भी थे कोशन नंबर 19 अशोक ने अपने सभी अभिलेकों में एक रूपता से किस प्राकर्त भासा का परियोग करा था ये करा था अर्दमगदी आपसे ये इसकी भासा भी पूचता है अशोक ने अपने अभिलेकों में कौन-कौन सी भासा का परियोग नहीं करा है आपसे एक्जाम में नहीं का पूचता है लेकिन देखिए इसने किस किस में करा ये आपको चारो याद रकने है ब्राही, खरुष्टी, ग्रीक, एवं अर्माइक लेपी ये चार लेपी में इसने अपने सीरा लेक में परियोग करा है और चौत्था आपको कुछ अलग देगा तो आपको याद रखना है इसके बारे में अशोक के इस्थम लेखों की संक्या रोडर कितनी है अब बढ़ते हैं कोश्चन नमबर 21 की और कोश्चन नमबर 21 हमसे कहता है कि निम्न में से किसने और कब पहली बार अशोक के सीरा लेखों का अध्यन करा या अर्थ को सपष्ट करा इस तरह से कोश्चन से पूछता है अध्यन किसने करा पहली बार किसने अशोक के सिरालेखों का सही अर्थ किया है ये किसने परकट करा तो ये करा था 1830 में जेम्स प्रिंसिप ने कोशन नमर 22 राज तंतर के बारे में निमनिमे से किस गरंप में विवेचन उपलब्द है ये है विवेचन अठ सास्थर में कोशन नमर 23 निम्लिकित में से किसके द्वारा तृत्या गोध परिशत का संदक्ष्ण परदान किया गया ये करा गया अशोक के द्वारा और चौथा जो हुआ था परिशत वो कराया था इसके पुत्र कनिश्क ने कभी-कभी एक्जाम में चौथा भी पूछ लेता है तो चौथा कौन था कनिश्क बढ़ते हैं कोशन नमर 24 के ओर कि बिंदु सार ने विद्रोयो रिबिलियन को कुचलने के लिए अशोक को कहां बेजा था ये बेजा था तक्षिला में ये कहां बेजा था ये बेजा था तक्षिला में कुशन नमर 25 मौर्य वंस के सत्काल बाद किस वंस ने आकर मगद राज्ये पर सातन किया तो इसका राइट आंसर है सुंग अन्ति मौर्य समराठ ब्रहमदत की हत्या करके पुश्यमित्व सुंग द्वारा एक सुचराथ के सापुर्व में सुंग वंस की स्थापना की थी बच्चो आज के इस वीडियो में बस के वले इतना है अगले वीडियो में हम बात करेंगे मौरय स्तर काल की अब तक जो भी कोशन पूछे गए थे इस एक्जाम में मैक्सिमम आपके पास सारे कोशन कवर हो गए है लैंगवेज चेंज करेंगा घबराने के आपको बेकल भी आवश्यक्ता नहीं है जाईए प्ले लिश्ट में देखिए आपके लिए अगर जी चैनल यूस्फुल है तो आप इस वीडियो को सब्सक्राइब करें और इसको लाइक करना ना भूलें जो भी अधर फैक्ट थे वो मैंने आपको इस वीडियो के मार्दम से बताए इससे बाहर वो कुछ नहीं पूछेगा कॉन्फिदेंस बना के जाएए कॉन्फिदेंस और ओवर कॉन्फिदेंस में कनवर्ट मत करना इमानदारी से पढ़ते हो तो आपका एक्जाम कापी अच्छा जाएगा और मैं कहाना चाहूँगा इस वीडियो के एक बर और पिले करिये दो बर पिले करने के बाद में आपको मैक्रियों कुछन्स याद हो जाएंगे बाइ बाइ टेक केर और अल दे बेस्ट